नमस्कार दोस्तों, NCERT Guruji में आपका बहुत बहुत स्वागत है। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब कर लें। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले तो आप लोगों से माफ़ी चाहूँगा, ये वीडियो काफ़ी लेट है, पर क्या करें, मेरा भी एग्ज़ाम आज ही ख़त्म हुआ है। मुझे उम्मीद है कि आप समझेंगे। पिछली वीडियो में हमने देखा था कि what happens to acid और base in water solution. अगर आपने इस चैप्टर की कोई भी वीडियो मिस की है और नहीं देखी है तो सारे के सारे लिंक्स दे रहा हूँ डिस्क्रिप्शन में, आप वहाँ से जाकर उसे देख सकते हैं। ये है एक्टिविटी 2.10। इसमें हम सीखेंगे कि किस तरह किसी भी कंसंट्रेटेड एसिड या base को हम डाइल्यूट करते हैं। तो आइए देखें। Take 10 M L water in a beaker. हमें 10 एम एल वाटर लेना है एक बीकर में। Add a few drops of concentrated H two S O four to it and swirl the beaker slowly. हमें उस बीकर में कुछ बूंद डालने हैं कंसंट्रेटेड H two S O four को और उसे मिलाना है। Touch the base of the beaker. उसके बाद बीकर के base को टच करना है। Is there a change in temperature? तो क्या आपको टेम्परेचर में कोई चेंज दिखा? तो आपको टेम्परेचर में चेंज दिखेगा, क्योंकि एसिड का Dilution पूरा का पूरा एक्सोथर्मिक प्रोसेस है जो कि हीट रिलीज करता है। Is this an exothermic और एंडोथर्मिक प्रोसेस? तो मैंने आपको बताया कि एसिड या base का Dilution हमेशा एक्सोथर्मिक प्रोसेस होता है, उसमें हीट रिलीज होता है। Repeat the above activity with sodium hydroxide pellets and record your observation. तो base के केस में भी, सोडियम हाइड्रोक्साइड के केस में भी आपको इसी तरह के कुछ ऑब्जर्वेशन मिलेंगे। The process of dissolving an acid और base in water is highly exothermic. किसी भी एसिड या base को पानी में मिलाने की प्रक्रिया बहुत ही ज़्यादा एक्सोथर्मिक होती है, वो हीट रिलीज करती है। Care must be taken while mixing concentrated nitric acid और सल्फ्यूरिक एसिड विथ वाटर। चूँकि नाइट्रिक एसिड और सल्फ्यूरिक एसिड बहुत ही स्ट्रॉन्ग Acids हैं, तो इनको पानी में मिलाते वक्त आपको खासा ख्याल रखना पड़ता है। The acid must always be added slowly to water with constant stirring. ये बात नोट करने लायक है। हम हमेशा वाटर में एसिड को मिलाते हैं, एसिड में वाटर कभी नहीं मिलाया जाता। अगर आप ऐसा करेंगे तो वो रिएक्शन काफ़ी एक्सोथर्मिक होगा और आपका कंटेनर टूट सकता है, एसिड स्प्लैश करके बाहर आ सकता है, आपके कपड़े ख़राब कर सकता है, आपकी बॉडी को ख़राब कर सकता है। तो इस बात को हमेशा ध्यान में रखें कि हम हमेशा पानी में ही एसिड को मिलाते हैं। If water is added to concentrated acid, the heat generated may cause the mixture to splash out and cause burns. तो मैंने आपको बताया कि किस तरह से एसिड में अगर आप पानी मिलाएंगे तो वो स्प्लैश करके आपके कपड़ों को, आपकी बॉडी को ख़राब कर सकता है। The glass container may also break due to excessive local heating. Local heating कहने का मतलब जिस कंटेनर में आप एसिड को मिला रहे हैं वो कंटेनर टूट जाएगी, उसका हीट जो होगा वो बहुत ही ज़्यादा जनरेट हो जाएगा। Look out for the warning sign in figure 2.5। ये है फिगर 2.5 और इसमें देखिए वार्निंग साइन यहाँ हाथ पे दिखाया गया है कि इस पे आप अगर एसिड डालेंगे तो यहाँ से हाथ आपका यहाँ से गायब हो जाएगा, तो इसका आप ध्यान रखिए। मिक्सिंग ऑफ एन एसिड और base with water results in decrease in the concentration of ions per unit volume. तो अब सवाल ये उठता है कि पानी में एसिड मिलाने से एसिड का कंसंट्रेशन किस तरह घटता है। तो जब भी आप पानी में एसिड को मिलाते हैं तो एसिड में प्रेजेंट H प्लस आयन और बेस में प्रेजेंट OH माइनस आयन के कंसंट्रेशन में एक कमी आती है, जिस कारण वो लेस कंसंट्रेटेड होते हैं, वो डाइल्यूट हो जाते हैं। Such a process is called dilution and the acid और base is said to be diluted. और जब हम ऐसा करते हैं तो उस प्रोसेस को Dilution कहते हैं और जो एसिड और बेस फॉर्म होता है उसे हम डाइल्यूटेड एसिड या फिर डाइल्यूटेड बेस कहते हैं। ये क्वेश्चन आंसर है, इसके लिए हमने एक अलग प्लेलिस्ट बनाया है जिसका लिंक दे रहा हूँ आपको डिस्क्रिप्शन में। चैप्टर वन का कुछ क्वेश्चन आंसर हमने वहाँ पे देखा था, अगर आपने नहीं देखा है तो आप देख सकते हैं। 2.3 हाउ स्ट्रॉन्ग आर एसिड और बेस सॉल्यूशन। तो अब हम देखेंगे कि एसिड या फिर बेस के स्ट्रांगनेस या फिर वीकनेस का क्या पैमाना है। हम तय कैसे करेंगे कि भैया ये एसिड तो बहुत स्ट्रांग है और ये बिल्कुल स्ट्रांग नहीं। उसके लिए हम pH scale का इस्तेमाल करते हैं, इसमें आपको उसी के बारे में बताया गया है। तो आइए देखते हैं। We know how acid base indicators can be used to distinguish between the acid और बेस। तो हमने अभी तक बहुत सारे इंडिकेटर्स पढ़े हैं, natural indicator, synthetic indicator. We have also learned in the previous section about the dilution and decrease in concentration of H plus and OH minus ions in the solution. तो ऊपर के सेक्शन में हमने देखा कि किस तरह H plus और OH minus ion के कंसंट्रेशन के घटने पे एसिड या बेस डाइल्यूट होने लगती है। इसका मतलब यह है कि ये H plus आयन और OH माइनस आयन के कंसंट्रेशन ही जिम्मेदार हैं एसिड और बेस के स्ट्रेंथ को डिटरमाइन करने में। Can we quantitatively find the amount of these ions present in a solution? तो क्या हम पता कर सकते हैं क्वांटिटेटिवली कि कितना अमाउंट है, एक, दो, चार, दस, हज़ार, दो हज़ार, कितने हैं? तो हम मोलर लेवल पे इसे पता कर सकते हैं, पर अभी तो pH scale का इस्तेमाल ही करेंगे। Can we जज how a given strong acid और बेस इज? तो बिल्कुल हम जज कर सकते हैं pH scale का इस्तेमाल करके। We can do this by making use of universal indicator which is a mixture of several indicator. तो यूनिवर्सल इंडिकेटर एक ऐसा इंडिकेटर होता है जो बहुत सारे इंडिकेटर्स को मिलाकर बनाया जाता है। The universal indicator shows different colour at different concentration of hydrogen ions in a solution. चूँकि यूनिवर्सल इंडिकेटर बहुत सारे इंडिकेटर्स को मिलाकर बनाया जाता है, इसलिए वो अलग-अलग कलर दिखाता है अलग-अलग कंसंट्रेशन के Acids के लिए या फिर कंसंट्रेशन के बेस के लिए।
A scale for measuring hydrogen ion concentration in a solution is called pH scale. एक विशेष तरह का स्केल है जिससे हम H प्लस आयन के कंसंट्रेशन को मेज़र करते हैं, उसे हम pH scale कहते हैं। The P in pH scale stands for Potenz in German meaning power. तो ये जो pH है इससे हम H प्लस आयन के कंसंट्रेशन को मेज़र करते हैं। तो ये जो कैपिटल H आपको दिख रहा है ये तो क्वाइट ऑब्वियस है कि ये H प्लस से कुछ H रिलेट करता है, और यहाँ जो P है वो P का मतलब है पोटेंज। पोटेंज मीन्स पावर। जर्मन में पोटेंज को पावर कहते हैं, कहते हैं। तो कोई जर्मन साइंटिस्ट रहे होंगे जिन्होंने ये दिया होगा। On the pH scale we can measure pH from 0 very acidic to 14 very alkaline. अगर किसी भी सॉल्यूशन का pH 0 है तो वो बहुत ही ज़्यादा एसिडिक है, और अगर किसी भी सॉल्यूशन का pH 14 है मतलब वो बहुत ही ज़्यादा बेसिक है। pH should be thought of simply as a number which indicates the acidic or basic nature of a solution. pH को आप एक नंबर स्केल की तरह सोच सकते हैं जो कि एसिड या बेस के स्ट्रेंथ को बताता है। Higher the hydronium ion concentration, lower the pH value. यहाँ हाइड्रोनियम आयन की बात हो रही है। हमने तो ऊपर सीखा है कि pH H प्लस आयन के कंसंट्रेशन को मेज़र करता है, तो हम पहले पढ़ चुके हैं कि H प्लस आयन अकेले एग्जिस्ट नहीं करता है, वाटर में वो H2O के साथ रिएक्ट करके H3O प्लस बनाता है। अगर कहीं भी आपको दिखे कि हाइड्रोनियम आयन की बात हो रही है तो आप समझें कि वो इनडायरेक्टली H प्लस आयन की ही बात हो रही है जो कि कंबाइंड फॉर्म में एग्जिस्ट कर रहा है वाटर सॉल्यूशन में। तो अगर किसी भी सॉल्यूशन में H प्लस आयन का कंसंट्रेशन ज़्यादा होगा मतलब वो एसिडिक होगा, तो H प्लस आयन का कंसंट्रेशन जितना ज़्यादा होगा वो जीरो की तरफ टेंड करेगा। चूँकि 7 हमारा न्यूट्रल पॉइंट है, 7 से लेफ्ट की तरफ बढ़ेंगे 6, 5, 4, 3 और 0 तक जाएंगे, उस तरह से हमारी एसिडिटी घटती जाएगी। और अगर 7 से हम राइटवर्ड्स बढ़ेंगे, 7 के बाद 8, 9, 10 और 14 तक, तो हमारी बेसिसिटी बढ़ती जाएगी। तो यहाँ इस लाइन के मुताबिक H प्लस आयन का कंसंट्रेशन जितना ज़्यादा pH वैल्यू उतनी कम, H प्लस आयन का कंसंट्रेशन जितना कम pH वैल्यू उतना ज़्यादा। The pH of neutral solution is 7। तो मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ कि किसी भी न्यूट्रल सॉल्यूशन का, जैसे कि वाटर हो गया, हमारा ब्लड हो गया, उसका pH 7 होता है। The values less than 7 on the pH scale represent the acidic solution. तो 7 से कम वाले वैल्यूज़ एसिडिक सॉल्यूशन को रिप्रेजेंट करते हैं और ज़्यादा वाले बेसिक सॉल्यूशन को रिप्रेजेंट करते हैं। As the pH values increase from 7 to 14, it represents the increase in OH minus ion concentration in the solution. It is the increase in strength of alkali. अगर कोई भी सॉल्यूशन 7 से ऊपर pH इंडिकेट कर रहा है, इसका मतलब वो बेसिक है, उसमें OH माइनस आयन की कंसंट्रेशन ज़्यादा है और वो एक अल्कलाइन सॉल्यूशन है। Generally, paper impregnated with the universal indicator is used for measuring pH. One such paper is shown in figure 2.6. तो फिगर 2.6 ये है, इस तरह का एक pH पेपर होता है। ये ब्लू लाइनें नहीं होती है, ये पूरा एक सिंगल कलर होता है, आपको इस कलर का या फिर गुलाबी कलर का। इम्प्रेग्नेटेड का मतलब है सोक किया हुआ, सोखा हुआ। तो pH मेजर करने के लिए हम एक ऐसे पेपर को काम में लेते हैं जिसे यूनिवर्सल इंडिकेटर में डिप करके ड्राई किया हुआ होता है। यहाँ कुछ मापदंड और पैमाने बताए गए हैं, जैसे कि Acidic nature increasing, basic nature increasing, increase in H plus ion concentration, decrease in H plus ion concentration. तो ये सारी बातें हम ऊपर डिस्कस कर चुके हैं, आप चाहें तो इसे देख सकते हैं। आगे है एक्टिविटी 2.11, इसमें कुछ सब्सटेंसेस दे रखे हैं आपको, 10 सब्सटेंसेस, इनका pH टेस्ट करके आपको बताना है। और कुछ इस तरह का होता है pH इंडिकेटर। ये कलर बैंड आपको आपके pH पेपर वाले स्ट्रिप के कवर पे भी मिल जाएगी। जब कभी भी आप pH पेपर से किसी भी एसिड या base के एसिडिटी या फिर बेसिसिटी को टेस्ट करेंगे तो वो एक खास कलर में बदल जाएगा। और ये स्केल है जिसमें नंबर्स मार्क किए हुए हैं 0 से 14 तक। तो जो कलर आपको आपके अपने pH पर मिला उसे इनसे टैली करके देखना है और उसके बाद आप डिटरमिन कर सकेंगे कि आपके लिए हुए सॉल्यूशन का pH क्या है। यहाँ कुछ नॉर्मल pH इंडिकेट कर रखे हैं, जैसे गैस्ट्रिक जूस का pH 1, लेमन जूस का pH 2, प्योर वाटर और ब्लड का pH 7, मिल्क ऑफ मैग्नीशिया का pH 10 और मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड सॉल्यूशन का pH 14। pH of some common substances shown on a pH paper. अब आगे देखते हैं। The strength of acid and base depends on number of H plus ion and OH minus ion produced respectively. किसी भी एसिड का कंसंट्रेशन उसमें present number of H plus ion से डिटरमाइन होता है और किसी भी base का कंसंट्रेशन उसमें present number of OH minus ion से डिटरमिन होता है। If we take hydrochloric acid and acetic acid for the same concentration, say 1 molar, then these produced different amount of hydrogen ions. चूँकि हाइड्रोक्लोरिक एसिड एक स्ट्रॉन्ग एसिड है और एसिटिक एसिड एक वीक एसिड है, तो ये ऑब्वियस सी बात है कि H plus ion hydrochloric acid में ज़्यादा होगा और एसिटिक एसिड में कम। Acid that give rise to more H plus ion are said to be strong acid. तो वैसे एसिड जो ज़्यादा H plus ion देते हैं स्ट्रॉन्ग एसिड कहलाते हैं, and acid that give less H plus ion are said to be weak acid. और वैसे एसिड जो कम H plus ion देते हैं वो वीक एसिड कहलाते हैं। Can you now say what weak और स्ट्रॉन्ग Bases आर? तो इसी तरह सिमिलरली आप कह सकते हैं जो ज़्यादा OH माइनस आयन दे वो स्ट्रॉन्ग base होगा और जो कम OH माइनस आयन दे वो वीक base होगा। Importance of pH in everyday life. तो अब हम देखेंगे कि हमारे रोज़मर्रा की ज़िंदगी में pH का क्या महत्व है। Are plants and animal pH sensitive? तो क्या पौधे और जो जीव जंतु हैं क्या वो भी अफेक्टेड होते हैं pH से? Our body works within pH range of 7.0 to 7.8। आपको याद रखना चाहिए, पूछा जा सकता है परीक्षा में कि हमारा बॉडी कितने से कितने रेंज के बीच में काम करता है। Living organism can survive only a narrow range of pH change. तो जो भी लिविंग ऑर्गेनिज्म है वो pH में ज़्यादा वेरिएशन बर्दाश्त नहीं कर सकते। When pH of rain water is less than 5.6 it is called acid rain. ये भी याद रखने वाली बात हो सकती है कि जब 5.6 से pH कम हो जाता है रेन का तो उसे हम एसिड रेन कहते हैं। When acid rain flows into the river it lowers the pH of river water. The survival of aquatic life in such rivers become difficult.
तो जब लैंड एरिया से ड्रेन होकर वाटर रिवर में पहुंचता है तो जो एक्वेटिक लाइफ है, जो वहाँ मछलियाँ हैं और भी तरह की जो जीव हैं, उनका जीना दूभर हो जाता है, क्योंकि pH काफ़ी कम हो जाता है। Next, what is the pH of soil in your backyard? आपको अपने पीछे वाले आंगन की मिट्टी का pH टेस्ट करना है। अब बैकयार्ड हो आपके पास नहीं हो ये नहीं पता, पर pH तो टेस्ट करना है। Plants require a specific pH range for their healthy growth. तो पौधों को अच्छे तरीके से ग्रो करने के लिए एक खास तरह की pH रेंज की ज़रूरत होती है। To find out the pH required for healthy growth of plant, you can collect the soil from various places and check the pH in the manner described below in activity 2.12। तो ये 2.12 में कुछ बताया गया है, उस हिसाब से आपको सॉइल का pH चेक करना है और पता करना है कि जो हेल्दी ग्रोथ है प्लांट का वो किस रेंज ऑफ pH में होगा। Also you can note down which plants are growing in the region from which you have collected the soil. तो आप ये भी पता कर सकते हैं कि जहाँ से आपने मिट्टी ली है उसमें किस तरह के पौधे ग्रो करते हैं। Activity 2.12, put about 2 gram soil in test tube and add 5 ml water to it. एक टेस्ट ट्यूब में आपको 2 ग्राम मिट्टी लेना है, उसमें 5 एम एल वाटर ऐड करिए। Shake the content of test tube, उसे अच्छे से शेक करें। Filter the content and collect the filtrate in test tube. आप उस सॉल्यूशन को फिल्टर कर लें और फिल्ट्रेट जो वाटर के रूप में आपको मिला उसे आप एक टेस्ट ट्यूब में कलेक्ट करके रखें। Check the pH of the filtrate with the help of universal indicator paper. और pH पेपर की मदद से आपको जो फिल्ट्रेट मिला उसे आप टेस्ट करें कि क्या pH है उसका। What can you conclude about the ideal soil pH for the growth of plant in your region. तो बहुत कम वेरिएशन होना चाहिए, आपको न्यूट्रल से 7 के आसपास ही रहना चाहिए, ज़्यादा pH नहीं हो तो बेहतर रहेगा प्लांट के हेल्दी ग्रोथ के लिए। pH in our digestive system. It is very interesting to know that our stomach produce hydrochloric acid. तो आपको पता होगा कि हमारे पेट में हाइड्रोक्लोरिक एसिड प्रोड्यूस होता है फूड को डाइजेस्ट करने के लिए। It helps in digestion of food without harming the stomach. क्योंकि ये सीमित मात्रा में प्रोड्यूस होता है तो हमारे स्टोमक को हार्म नहीं करता, पर अगर इनका प्रोडक्शन बहुत ही ज़्यादा हो जाए किसी भी कारण से तो ये इरिटेशन दे सकता है, हमें दर्द दे सकता है और उस केस में हम एंटासिड का इस्तेमाल करते हैं। During indigestion the stomach produces too much acid and this causes pain and irritation. तो इंडाइजेशन के केस में जब हमारा खाना ठीक से पच नहीं पाता है तब स्टोमक में बहुत ज़्यादा हाइड्रोक्लोरिक एसिड प्रोड्यूस हो जाता है, जो कि इरिटेशन और इंडाइजेशन के दौरान हुए पेन के लिए रिस्पॉन्सिबल है। To get rid of this pain people use bases called antacids. तो इस प्रॉब्लम से छुटकारा पाने के लिए हम एंटासिड का इस्तेमाल करते हैं। One such remedy must have been suggested by you at the beginning of this chapter. तो चैप्टर की शुरुआत में ही आपसे पूछा गया था कि अगर आपको एसिडिटी होगी तो आप क्या लेना पसंद कीजिएगा, एसिड लेना पसंद कीजिएगा या बेस लेना पसंद कीजिएगा। तो हमने बताया था आपको कि हम बेस लेंगे अगर एसिड को नलीफाई करना है तो। These antacids neutralize the excess acid. Antacid कहने का मतलब ये एसिड के एंटी है, अपोजिट हैं। तो ये चूँकि बेस होते हैं तो एसिड को न्यूट्रलाइज करते हैं और हमारी एसिडिटी जो पेट में हो रखी है उसे कम करते हैं।
Magnesium hydroxide, milk of magnesia, ये एक base है जो आम तौर पर लिया जाता है एसिडिटी में। Mild base is often used for this purpose. Acidity में ये देते हैं हम दवा के तौर पर। pH change as the cause of tooth decay. pH की अहम भूमिका है हमारे दांतों को ख़राब करने में भी। Tooth decay start when the pH of mouth is lower than 5.5। अगर हमारे माउथ का pH 5.5 से कम हो गया तो बहुत सारी तकलीफ़ें हैं, देखते हैं। Tooth enamel made of calcium phosphate is hardest substance in the body. तो हमारे टूथ का इनामल है, इनामल मतलब जो दांत के ऊपर के परत होता है उसे इनामल कहते हैं, वो हमारे बॉडी में मौजूद सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्गेस्ट हार्डेस्ट चीज़ है। It does not dissolve in water, ये पानी में नहीं घुलता। But is corroded when the pH of the mouth is below 5.5, पर यह ख़राब होने लगता है अगर माउथ का pH 5.5 से कम हो जाए। Bacteria present in mouth produce acids by degradation of sugar and food particles remaining in the mouth after eating. अगर खाने के बाद खाने के कुछ टुकड़े आपके मुंह में रह जाते हैं तो बैक्टीरिया उसे डिग्रेड करेगा, जिससे कि माउथ का pH कम होगा और हमारे दांत खराब होंगे, इसलिए हम ब्रश करते हैं। The best way to prevent this is to clean the mouth after eating food. तो इससे बचने का सबसे अच्छा उपाय यह है कि आप खाना खाने के बाद ब्रश करें। Using toothpastes which are generally basic, तो हम टूथपेस्ट का इस्तेमाल करते हैं जो कि आमतौर पर बेसिक होता है। For cleaning the teeth can neutralize the excess acid and prevent the tooth decay. तो टूथपेस्ट का इस्तेमाल करने के बाद जो कि बेसिक होते हैं, हमारे मुंह के घट रहे pH को न्यूट्रलाइज करते हैं और हमारे दांतों को प्रोटेक्ट करते हैं। Self defence by animals and plant through chemical warfare. तो कुछ प्लांट और एनिमल ऐसे भी हैं जो Acids का इस्तेमाल करके अपनी सुरक्षा करते हैं, जैसे कि बताया गया है, have you ever been stung by honey bee, क्या आपको कभी किसी मधुमक्खी ने काटा है? Bee sting leaves an acid which causes pain and irritation. तो मधुमक्खी का जो डंक है वो हमारे बॉडी में एक ख़ास तरह का एसिड इंजेक्ट करता है जिससे बर्निंग इरिटेशन होता है और हम काफ़ी मुसीबत में आ जाते हैं। Use of a mild base like baking soda on stung area gives a relief. चूँकि एसिड इंजेक्ट होता है हमारे बॉडी में, अगर उसके ऊपर हम base का अगर कुछ दें तो वो नलीफाई हो सकेगा और हम राहत की सांस ले सकेंगे। Stinging hair of nettle leaves inject methanoic acid causing burning pain. Nettle leaves ये पौधे का नाम है, उसके कंटीले बाल होते हैं जो कि मेथनोइक एसिड इंजेक्ट करते हैं, जो कि बहुत ही दर्द भरा एहसास देता है।
तो आगे है फिर से क्वेश्चन है और मोर अबाउट सॉल्ट्स। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं। आपका कोई भी सवाल या सुझाव हो तो आप वीडियो के नीचे कमेंट कीजिए, मैं सारे कमेंट्स पढ़ता हूँ और उनके जवाब देता हूँ। अगर आप मुझसे पर्सनली कुछ पूछना चाहते हैं तो आप फॉलो कीजिए हमें ट्विटर पे, Facebook पे, लिंक है चैनल के अबाउट सेक्शन में। हमारे साथ बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगली वीडियो में। आपका दिन शुभ हो।